हेलो एंड welcome दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप flipkart upi ऐप के अंदर अपने primary bank account को कैसे चेंज कर सकते। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते। इसके लिए आपको यहाँ पे इस ऐप को ओपन कर देना है। अब आपके सामने यहाँ पे ऊपर स्कैन एंड पे का बटन दिखाई देगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और नीचे यहाँ पे माई upi के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे पेमेंट मेथड्स के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पे जो भी bank account प्राइमरी बनाना है उसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे पहले नंबर पे आपको सेट एज प्राइमरी दिखाई देगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे वो bank account हमारा यहाँ पे प्राइमरी हो चुका है। अगर आपको इस वीडियो से मदद होती है तो प्लीज दोस्त के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है।